हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप अच्छे होंगे। वेलकम टू Apni Kaksha. और इस वीडियो के अंदर मैं आपको seventh lecture of aldehyde ketone and carboxylic acid कराने वाला हूं। इसके पहले मैंने आपको सिक्स्थ लेक्चर करा दिया है। उस सिक्स्थ लेक्चर के अंदर मैंने आपको Carboxylic Acid के फिजिकल प्रॉपर्टीज और उसके एसिडिक बिहेवियर के बारे में सिखाया था। और आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको reactions of carboxylic acid के बारे में सिखाऊंगा। तो चलिए अपना मेन हेडिंग रखते हैं, reactions of carboxylic acid. हमारा जो Carboxylic Acid है वो चार डिफरेंट टाइप की रिएक्शंस करता है। तो चलिए देखते हैं कि वो कौन-कौन सी डिफरेंट टाइप की रिएक्शंस होती हैं।
पहला टाइप इस तरीके का है जिसमें जो है ये वाला हाइड्रोजन रिएक्शन करेगा। दूसरा टाइप ऐसा है जिसमें ये OH रिएक्शन करेगा, और तीसरा टाइप ऐसा है जिसमें ये C double bond O OH reaction करेगा, और चौथे टाइप के रिएक्शन में इस आर ग्रुप पर रिएक्शन हो रहा होगा। चलिए फर्स्ट टाइप की रिएक्शन देख लेते हैं। यहाँ पर हमें इस एसिडिक हाइड्रोजन पर रिएक्शन कराना होगा। इसके बारे में हमने लेक्चर सिक्स के अंदर पढ़ा था, जब मैं आपको acidic nature of carboxylic acid पढ़ा रहा था। उस समय मैंने आपको पढ़ाया था कि ये हमारा जो एसिड है इसकी रिएक्शन जब हम सोडियम के साथ कराते हैं तो देखो भैया सोडियम क्या है, एक मेटल है। मेटल क्या करेगा, अपने आप को आयनाइज करेगा। क्या बनाएगा, Na प्लस बनाएगा और एक इलेक्ट्रॉन निकाल रहा होगा। और ये हमारा जो एसिड है वो क्या देगा, R C O O negative और एच प्लस देगा। तो ये वाला जो H plus है वो इस इलेक्ट्रॉन के साथ गठबंधन करके हमें न्यूट्रल हाइड्रोजन H दे देगा। और इस न्यूट्रल हाइड्रोजन H को हम कैसे लिखेंगे, हाफ एच टू के फॉर्म में लिखेंगे, क्योंकि हमारा हाइड्रोजन नेचर में H2 गैस के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। अब हमारा जो ये R C O O negative part है वो इस Na प्लस के साथ गठबंधन करके R C O O negative Na plus मतलब कि सोडियम कार्बोक्सिलेट देता है। अब फाइनली देखिए हमने किया क्या, इस हाइड्रोजन को हटाया, उसकी जगह पर हमने सोडियम ला दिया है। तो यहाँ पे हमने किसको इन्वॉल्व किया, सिर्फ इस हाइड्रोजन को इन्वॉल्व किया जिसके ऊपर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज प्रेजेंट है, तभी वो Na प्लस के साथ एक्सचेंज हो पा रहा है और हमें यहाँ पर H2 गैस मिल रहा है। अब बात करते हैं सेकंड टाइप रिएक्शन की। इसके अंदर हम ऐसे रिएक्शंस की बात करेंगे जहां पर ये OH ग्रुप इन्वॉल्व हो रहा होगा रिएक्शन के अंदर, मतलब कि रिएक्शंस इन्वॉल्विंग OH ग्रुप की हम चर्चा करने वाले हैं। हेलोएल्केन और हेलोएरीन्स के चैप्टर में जब मैं आपको SN2 रिएक्शन पढ़ा रहा था उस समय मैंने आपको PCl3, PCl5 और SOCl2 के बारे में बताया था। ये तीनों रिएजेंट जो है OH को हटा करके उसकी जगह पर क्लोरीन लगाते हैं और यहाँ पर भी हमें यही करना है। वहाँ पर हम एल्कोहल के साथ रिएक्शन कराते थे और यहाँ पर हम Carboxylic Acid के साथ रिएक्शन कराएंगे और इस OH ग्रुप को हटा करके उसकी जगह पर क्लोरीन लेकर के आएंगे। चलिए बात करते हैं PCl3। जब हम PCl3 की रिएक्शन कराते हैं R C double bond O OH के साथ, तो ये वाला OH ग्रुप हट जाता है और उसकी जगह पर क्लोरीन आ जाता है। तो प्रोडक्ट साइड में हमें दिखेगा R C double bond O C L और उसके साथ में मिलता है H three P O three. क्या है ये? फॉस्फोरस एसिड है। एक बात का विशेष ध्यान देना, यहाँ पर हम तीन मोल रिएक्टेंट का लेते हैं और एक मोल अपना रिएजेंट PCl3 लेते हैं। तो इस तरीके से हमें ये तीन मोल प्रोडक्ट भी मिल जाता है। अब बात करते हैं PCl5 की, मतलब फॉस्फोरस पेंटाक्लोराइड की। इसकी रिएक्शन जब हम RCOOH के साथ कराते हैं तो इस OH ग्रुप को हटा करके हमें उसकी जगह पर क्लोरीन लगाना होता है। मतलब इसके साथ हमें दो साइड प्रोडक्ट मिलेंगे, जिसमें से पहला होगा POCl3 और दूसरा होगा HCl, जो कि गैस के फॉर्म में होगा। और अगर रिएक्शन ओपन बीकर में हो रही होगी तो ये HCl gas evaporate हो जाएगा, भग जाएगा वहां से। अभी जो हमने दो रिएक्शन पढ़ा उसको हम थोड़ा कंपेयर कर लेते हैं। जब हम PCl3 के साथ रिएक्शन कराते हैं तब हम तीन मोल रिएक्टेंट लेते हैं, लेकिन जब हम PCl5 के साथ रिएक्शन कराते हैं तब हम सिर्फ एक मोल एसिड के साथ रिएक्शन करा करके RCOCl बनाते हैं। अब हम बात करेंगे SOCl2 की, मतलब थायोनिल क्लोराइड की। जब हम थायोनिल क्लोराइड की रिएक्शन RCOOH के साथ कराते हैं तो हमें इस OH की जगह पर एक क्लोरीन मिल जाता है, मतलब कि हमें वहां पर RCOCl मिलता है। साथ में हमें वहां पे SO2 gas मिलता है, मतलब कि सल्फर डाइऑक्साइड गैस मिलती है, और वहां पे मिल रहा होगा HCl hydrogen chloride, और यह हाइड्रोजन क्लोराइड भी गैस फॉर्म में होता है। इस वाले रिएक्शन में हमें दो गैसियस साइड प्रोडक्ट्स मिलते हैं। क्योंकि ये गैसियस प्रोडक्ट्स हैं तो ये निकल करके बाहर आ जाएंगे अगर रिएक्शन हमने ओपन बीकर के अंदर कराया है तो। इसका मतलब ये हुआ कि प्रोडक्ट साइड में बाद में हमें सिर्फ RCOCl मिलेगा, क्योंकि वहां से दोनों गैस तो इवेपोरेट होकर के बाहर भाग चुके हैं। अगर मैं आपसे सवाल पूछूं कि इन तीनों रिएक्शन में सबसे अच्छा मेथड कौन होगा RCOCl को बनाने का, आप सोचोगे सर तीनों में तो RCOCl बन रहा है तो इसमें से अच्छा मेथड हम कैसे बताएंगे। देखो भैया, अगर प्रोडक्ट साइड में सिर्फ और सिर्फ आपका ये RCOCl बनता है तब उसी को हम बोलेंगे कि वो एक अच्छा मेथड होगा। यहाँ पर आप इस रिएक्शन को देखिए, यहाँ पर आपको ये दो गैसियस साइड प्रोडक्ट्स मिल रहे हैं और ये गैसियस साइड प्रोडक्ट्स जो है सॉल्यूशन को छोड़ करके भाग जाएंगे, तो प्रोडक्ट में सिर्फ हमें यही एसिड क्लोराइड मतलब कि RCOCl मिल जाएगा, जो कि प्योर फॉर्म में होगा। सेकंड टाइप के रिएक्शन के अंदर हम पढ़ने वाले हैं फॉर्मेशन ऑफ एनहाइड्राइड। तो पहले समझो एनहाइड्राइड कहने का मतलब क्या है। एनहाइड्राइड कहने का मतलब है जहां से वाटर निकाल लिया गया है और जो बचा हुआ पार्ट है उसको हम क्या बोलते हैं, एनहाइड्राइड बोलते हैं। क्योंकि हमें यहाँ पर वाटर निकालना है इस वजह से वहां पर हम यूज करेंगे डिहाइड्रेटिंग एजेंट्स। डिहाइड्रेटिंग एजेंट्स कहने का मतलब कि ऐसे एजेंट्स जो वाटर निकालने का काम करते हैं किसी जगह से। डिहाइड्रेटिंग एजेंट्स के रूप में हम यूज करते हैं कंसंट्रेटेड H2SO4 या P2O7।
five, मतलब फॉस्फोरस पेंटाऑक्साइड। ये दोनों रिएजेंट दो मॉलिक्यूल को मिला करके उससे वाटर खींच सकते हैं, निकाल सकते हैं। इसको समझाने के लिए हम ले लेते हैं ये Carboxylic Acid के दो मॉलिक्यूल्स। जब हम इसकी रिएक्शन पी टू ओ फाइव के साथ कराते हैं और यहाँ पे हीट कराते हैं तो इस एसिड का ये वाला OH और दूसरे वाले एसिड का ये वाला हाइड्रोजन मिल करके वाटर के फॉर्म में गायब हो जाता है। जब यहाँ से ये वाला वाटर गायब करेंगे तब हमें ये स्ट्रक्चर्स मिलेंगे और बचे हुए पार्ट को हम क्या करेंगे, एक दूसरे के साथ कनेक्ट कर देंगे। अगर हम कनेक्ट करेंगे तो हमें ये शकल मिल जाएगी और जो हमें ये शकल मिली है इसको हम एसिड एनहाइड्राइड बोलते हैं। आपके मन में सवाल होगा कि सर इसको आपने एसिड एनहाइड्राइड क्यों बोला है। देखो भैया, इसका रिएक्टेंट क्या था, एसिड था। हमने किया क्या, दो एसिड को मिलाया, मिला करके वहां से वाटर हटाया, मतलब उसको एनहाइड्रेट कर दिया, वहां से वाटर को हटा दिया। इस वजह से जो शकल मिली उसको हम एसिड एनहाइड्राइड बोलते हैं। यहां पर आप कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर भी यूज करोगे, हीट करोगे, तब भी आपको यही प्रोडक्ट मिल जाएगा। सेकंड टाइप के रिएक्शन के अंदर आता है अगला एग्जांपल एस्टरीफिकेशन का। इसको बहुत ही विस्तार से चर्चा करके मैंने पढ़ाया हुआ है आपको एल्कोहल फिनॉल ईथर चैप्टर के अंदर। यहाँ पर मैं आपको हिंट के माध्यम से समझा देता हूँ। देखो भैया, एस्टरीफिकेशन का मतलब होता है फॉर्मेशन ऑफ ईस्टर, मतलब कि ईस्टर बनाने की जो मेथड है उसी को हम एस्टरीफिकेशन कहते हैं। देखो भैया, ईस्टर बनता कैसे है, एक लेना पड़ता है हमें Carboxylic Acid, दूसरा हमें लेना पड़ता है एल्कोहल, और उसमें हम मिलाते हैं कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर, तब जाकर के हमें ईस्टर मिल जाता है। Carboxylic Acid ले लेते हैं R C double bond O O H और एल्कोहल ले लेते हैं आर ओ एच। जब हम इसकी रिएक्शन कराते हैं कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर से, तो देखो भैया ये कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर किसका काम करता है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट का काम करता है। तो वो क्या करेगा, वाटर हटाने के लिए ये वाला OH और आर ओ एच का ये वाला हाइड्रोजन दोनों को मिला करके वाटर को हटा देगा और वाटर हट जाएगा तो ये दोनों पार्ट एक दूसरे के साथ कनेक्ट हो जाएंगे और हमें ये ईस्टर मिल जाएगा। यहाँ पर बस आप इतना याद रखना कि हमें एल्कोहल का हाइड्रोजन हटाना होता है और एसिड का OH हटाना होता है। सेकंड टाइप के रिएक्शन के अंदर हमें पढ़ना है रिएक्शंस विद अमोनिया। हमें अमोनिया के साथ रिएक्शन कराना है अपने Carboxylic Acid का। अगर हमने Carboxylic Acid ले लिया है C H three C double bond O O H और उसकी रिएक्शन हम करा रहे हैं एन एच थ्री के साथ, तो देखो भैया एन एच थ्री क्या है, एक बेस है और ये रहा हमारा एसिड। एसिड में क्या होगा, इस हाइड्रोजन पर होगा डेल प्लस चार्ज और इस ऑक्सीजन पर होगा डेल नेगेटिव चार्ज। और हमारे इस बेस में मतलब कि अमोनिया में इस नाइट्रोजन के ऊपर होगा लोन पेयर, ये लोन पेयर अटैक कर देगा इस एच प्लस के ऊपर, तो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में जो दोनों इलेक्ट्रॉन होंगे वो जंप कर जाएंगे ऑक्सीजन की खोपड़ी पे। अगर ऑक्सीजन की खोपड़ी पर इलेक्ट्रॉन जाएंगे तो वहां पर नेगेटिव चार्ज बन जाएगा। यहां पर देखो हमारा जो ये वाला नाइट्रोजन है ये अपने लोन पेयर से अटैक करा रहा था H plus के ऊपर, मतलब कि उसने अपना लोन पेयर दिया है, इस वजह से नाइट्रोजन पर आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज और ये वाला हाइड्रोजन कनेक्ट हो जाएगा एन एच थ्री के साथ, तो वहां पर बनेगा N H four plus.
NH4 plus को हम बोलते हैं अमोनियम और इतने फॉर्म को बोलते हैं एसिटेट आयन। तो इसको क्या बोला जाएगा? अमोनियम एसिटेट बोला जाएगा। इसको आप सिंपली ऐसे याद रख लो कि देखो ये रहा एसिड, ये रहा बेस। एसिड और बेस एक दूसरे के साथ मिलकर के क्या देते हैं? सॉल्ट देते हैं। और यहाँ पर कौन सा सॉल्ट बन रहा है? अमोनियम एसिटेट बन रहा है। अब हमें जो ये अमोनियम एसिटेट मिला है इसको हम करेंगे हीट। हीट करने पे क्या होगा? यहाँ से वाटर एलिमिनेट होगा। तो देखो इसका क्या प्रोसेस होगा। इस NH4 में से दो हाइड्रोजन निकाल के बाहर कर दीजिए और ये वाला ऑक्सीजन हटा दीजिए, तो यहाँ पर ये वाला NH2 group बचेगा, जो NH2 group जाकर के कनेक्ट हो जाएगा CH3CO के साथ। तो यहाँ पर हमें मिलेगा CH3CONH2, मतलब कि हमें यहाँ पर एमाइड ग्रुप मिलेगा। अब आप इस रिएक्टेंट को देखिए और इस प्रोडक्ट को देखिए तो आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ पर हमने OH ग्रुप को हटाया है और उसकी जगह पर NH2 group को लगा दिया है। चलिए कुछ और एग्जांपल प्रैक्टिस कर लेते हैं। यहाँ पर दिया गया है बेंजोइक एसिड, उसका रिएक्शन कराया गया है NH3 के साथ। देखो भैया ये है एसिड और ये क्या है बेस, तो यहाँ पर होगा एसिड बेस का रिएक्शन और बन जाएगा ये सॉल्ट। कैसे बना वो देख लो। इस नाइट्रोजन पर प्रेजेंट होगा लोन पेयर, ये लोन पेयर यहाँ से H plus लेगा, ऐसा होने पर बन जाएगा NH4 plus और ऑक्सीजन के ऊपर आएगा नेगेटिव चार्ज। कैसे आया वो चीज़ समझ सकते हो। यहाँ पर है ऑक्सीजन और इसको बना दिया हमने हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड, ठीक है। जब ये लोन पेयर इसके ऊपर अटैक करेगा तो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में जो दोनों इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं वो आ जाएंगे ऑक्सीजन की खोपड़ी पे। तो इस तरीके से हमारे ऑक्सीजन के ऊपर आ जाएगा नेगेटिव चार्ज और हमारा जो ये NH3 है वो H plus के साथ कनेक्ट होकर क्या बना देगा, NH4 plus बना देगा। तो इस तरीके से हमें मिल जाएगा अमोनियम बेंजोएट। अगर इस अमोनियम बेंजोएट को हम थोड़ा हीट कर दें तो यहाँ से हमें ये एमाइड ग्रुप मिल जाता है। क्या हुआ है वो देख लीजिए, यहाँ से आपको H2 हटाना है और ये वाला ऑक्सीजन हटाना है, तो बचा हुआ पार्ट क्या हुआ, NH2 हुआ और वो कनेक्ट हो रहा होगा CO के साथ। तो इस तरीके से हमें ये एमाइड मिल जाता है जो कि होगा बेंजामाइड, क्योंकि इससे कनेक्ट क्या है, बेंजीन कनेक्टेड है। अब चलिए करते हैं एक अच्छा सा सवाल। यहाँ पर दिया गया है रिएक्टेंट थैलिक एसिड, जो ये शकल दिख रही है इसको क्या बोलते हैं, थैलिक एसिड बोलते हैं। थैलिक एसिड है क्या, उसका यूपीएससी नाम क्या होता है, benzene one two di carboxylic acid. इसी को क्या बोलते हैं, थैलिक एसिड बोलते हैं। इतना शायद आपको पता होगा। जब हम इसकी रिएक्शन कराते हैं two mole of NH3 के साथ, तो ये वाला हाइड्रोजन जो है किसके साथ रिएक्शन करेगा, एक एक NH3 के साथ, और वो क्या बना देगा, NH4 plus बना देगा। इसके बाद हम करेंगे इसको हीट। जब आप इसको हीट करोगे तो ये कन्वर्ट हो जाएगा NH2 group के अंदर। देखिएगा हमने क्या किया, यहां से H2O हटा दिया। जब आप यहां से H2O हटाओगे तो ये जो पार्ट आपको दिख रहा है वो NH2 group में कन्वर्ट हो जाएगा। ये वाला भी किस में कन्वर्ट हो जाएगा, NH2 group में कन्वर्ट हो जाएगा। और जैसे ये मिले उसको अगर और हीट कर दें तो क्या होने वाला है भैया, देखो ये NH2 group जो है वो इस वाले हाइड्रोजन के साथ मिल करके NH3 के फॉर्म में बाहर आ जाएगा। तो देखिए हमने क्या लिखा है यहाँ पे, माइनस NH3।
अगर यहाँ से NH3 gas बाहर आएगी तो ये वाला नाइट्रोजन जो है डायरेक्टली इस वाले कार्बन के साथ कनेक्ट हो जाएगा और हमें ये प्रोडक्ट मिलेगा जिसको हम क्या बोलते हैं, थैलेमाइड बोलते हैं। चलिए इस रिएक्शन को मैं दोबारा समझा देता हूँ। यहाँ पर दिया गया है ये थैलिक एसिड, जब इसकी रिएक्शन कराएंगे 2 मोल ऑफ NH3 के साथ तो ये क्या है भैया, एसिड है, और ये क्या है, बेस। तो एसिड और बेस एक दूसरे के साथ रिएक्शन करेंगे तो क्या बनाएंगे, सॉल्ट बनाएंगे। और जैसे सॉल्ट बने उसको क्या करिए, हीट कर दीजिए। जब आप हीट करोगे तो ये वाला पार्ट कन्वर्ट हो जाएगा NH2 के अंदर और ये वाला पार्ट भी कन्वर्ट हो जाएगा NH2 के अंदर। क्योंकि यहाँ पर आपने हीट कर रखा है तो ये वाला NH2 इस हाइड्रोजन के साथ गठबंधन करके NH3 के फॉर्म में बाहर आ जाएगा और हमें मिल जाएगा ये थैलेमाइड। ये पूछा गया था दिल्ली 2011 में 2.5 नंबर का, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से इसको देख लीजिए। चलिए अब थर्ड टाइप की रिएक्शन देख लेते हैं जिसके अंदर हमें पढ़ना है reactions involving C double bond O H group. मतलब कि आपको इस Carboxylic Acid के इस पार्ट पर रिएक्शन कराना होगा। इसके अंदर हमें पढ़ना होगा रिडक्शन का प्रोसेस। यहाँ पर हम रिएजेंट यूज कर रहे होंगे डाइबोरेन या यूज करेंगे L I A L H four for the reduction of carboxylic acid. लेकिन यहाँ पर कभी भी आप N A B H four मत यूज करना, मतलब कि सोडियम बोरोहाइड्राइड मत यूज करना, क्योंकि सोडियम बोरोहाइड्राइड एक एसिड को रिडक्ट नहीं कर सकता। ध्यान देना क्या बोल रहा हूं, N A B H four reduct नहीं कर सकता, लेकिन हमारा जो डाइबोरेन है और L I L H four है ये हमारे एसिड को रिडक्ट करके एल्कोहल बना सकता है। हमने यहाँ पर एग्जांपल ले रखा है R C double bond O O H. जब हम इसकी रिएक्शन कराएंगे इनमें से किसी भी रिएजेंट के साथ, मतलब कि डाइबोरेन के साथ या L I L H four के साथ, और इसके बाद अगर हम हाइड्रोलिसिस करा दें तो हमें इस एसिड से ये एल्कोहल मिल जाएगा। देखो हमने किया क्या, इस एसिड के इस सी डबल बॉन्ड ओ के इस ऑक्सीजन को हटा करके इस पर दो हाइड्रोजन ऐड कर दिए हैं और हाइड्रोजन के ऐड होने को ही रिडक्शन बोलते हैं। तो हमें यहाँ पे समझ में आ रहा है कि एक एसिड किस में कन्वर्ट हो रहा है, एक 1 डिग्री एल्कोहल में कन्वर्ट हो रहा है। किसी भी Carboxylic Acid को रिड्यूस करने के लिए डाइबोरेन सबसे अच्छा रिएजेंट होता है। ये मतलब सेलेक्टिव रिएजेंट होता है किसके लिए, एसिड के लिए। कहने का मतलब हुआ कि हमारा जो Carboxylic Acid है जब वो रिडक्ट होता है बाय डाइबोरेन तो हमें वहां पर ज़्यादा कंटेंट मिलता है एल्कोहल का। एग्जाम्पल के तौर पे हमने ले लिया है यहाँ पे बेंजोइक एसिड। जब हम इसके रिएक्शन कराते हैं डाइबोरेन के साथ, बाद में इसका हाइड्रोलिसिस करा देते हैं तो हमें ये एल्कोहल मिल जाता है। देखो भैया हमने किया क्या, इस वाले कार्बन पे जो डबल बॉन्ड ऑक्सीजन था उसको हटा करके हमने वहाँ पर दो हाइड्रोजन लगा दिए हैं। तो इस तरीके से हमें ये बेंजाइल एल्कोहल मिल जाता है। नेक्स्ट एग्जांपल ले लेते हैं एसिटिक एसिड का। एसिटिक एसिड क्या है भैया, C S three C double bond O O H. जब हम इसकी रिएक्शन कराते हैं L I L H four के साथ, मतलब लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड के साथ, और इसका हम करा देते हैं हाइड्रोलिसिस, तब हमें ये अल्कोहल मिल जाता है, जो कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि ये क्या है, इथेनॉल है। यहाँ पर भी वही कार्यक्रम हुआ है, सी डबल बॉन्ड ओ का ये वाला ऑक्सीजन हमने हटाया, उसको हटाने के बाद हमने वहाँ पर दो हाइड्रोजन ला करके लगा दिए हैं। तो इस तरीके से हमारा ये एसिड कन्वर्ट होकर के इथेनॉल बना देता है। थर्ड टाइप की रिएक्शन का अगला एग्जाम्पल होता है डीकार्बोक्सिलेशन। इसके बारे में बहुत ही विस्तृत चर्चा हमने किया हुआ था इलेवेंथ रिकैप कराते वक्त। अगर आपने वो चीज़ सुनी होगी तो शायद इसकी ज़रूरत यहाँ पे नहीं है। अगर आपने रिकैप नहीं देखा है तो जाइए ज़रूर देखिए। तो चलिए देखते हैं डीकार्बोक्सिलेशन क्या है। डीकार्बोक्सिलेशन में डी और कार्बोक्सिलेशन दो शब्द है और कहीं भी ऐसा डी लिखा हो ना, इसका मतलब होता है हम कुछ वहां से रिमूव करने वाले हैं। डीकार्बोक्सिलेशन का मतलब होता है removal of CO2 gas, मतलब कि कार्बन डाइऑक्साइड हमें हटाना है किसी मॉलिक्यूल से। डीकार्बोक्सिलेशन के अंदर हमारा रिएजेंट होता है एसिड। जब हम इसका डीकार्बोक्सिलेशन कराते हैं तब हमें यहाँ पर एल्केन एज अ प्रोडक्ट मिल जाता है। तो याद रखिए डीकार्बोक्सिलेशन के अंदर हमारा रिएक्टेंट क्या होता है, एसिड होता है, और प्रोडक्ट क्या होता है, एल्केन होता है। डीकार्बोक्सिलेशन को कराने के लिए हमारे पास दो मेथड होते हैं, जिसमें से पहला और बेहतरीन मेथड है सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन और दूसरा मेथड है कोल्बेज इलेक्ट्रोलिसिस। चलिए सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन को अपना मेन हेडिंग बनाते हैं। यहां पर लिखा गया है सोडा एंड लाइम। लाइम का मतलब होता है CaO, मतलब कि कैल्शियम ऑक्साइड, और सोडा शब्द लिखा जाए ना तो आपको सोडियम दिमाग में क्लिक करना चाहिए। यहाँ पर जो सोडा शब्द लिखा है ये NaOH को बता रहा है, मतलब कि ये क्या है, सोडियम हाइड्रोक्साइड है। सोडा लाइम का कॉम्बिनेशन क्या होगा, NaOH plus CaO होगा। इसका मतलब ये हुआ कि इस डिकार्बोक्सिलेशन के अंदर हमारा रिएजेंट क्या है, NaOH plus CaO है, और हम इसको यूज करके अपने एसिड से CO2 gas निकालने वाले हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हम यहाँ पे ले लेते हैं एसिटिक एसिड। जब हम इसकी रिएक्शन कराते हैं NaOH with CaO और इसके साथ जब हीट कराते हैं तो ये देखो ये CO2 वाला पार्ट हमें यहाँ से हटाना होता है और ये वाला हाइड्रोजन इस CH3 के साथ कनेक्ट कर देना होता है। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर मीथेन मिल जाता है। कभी-कभी पेपर में आपको दिया जाता है C S three C double bond O O negative N A plus, इसके बाद आगे लिखा होता है N A O H plus C A O। ये भी क्या है, सोडा लाइम डिकार्बोक्सिलेशन ही है। यहाँ पर हमने क्या लिया हुआ है, सोडियम एसिटेट लिया हुआ है। देखो ये सोडियम एसिटेट बनता कैसे, इसी ऊपर वाली रिएक्शन में देख लेते हैं। देखो जो हमारा दिया गया है acid C S three C double bond O O H, जब आप इसके साथ एन ए ओ एच और सी ए ओ का कॉम्बिनेशन रखोगे तो उसमें से एन ए ओ एच इसके साथ रिएक्शन करके क्या बना देगा, ये सोडियम एसिटेट बना देगा। और इसी सोडियम एसिटेट की रिएक्शन हम आगे एन ए ओ एच और सी ए ओ के साथ कर रहे हैं और हीट करा रहे हैं तो वहाँ से सी ओ टू गैस गायब हो जाएगा और हमें वहाँ पर मीथेन मिल जाता है। अगला एग्जांपल हम यहाँ पे ले लेते हैं। यहाँ पे दिया गया है एक बेंजीन और उस पर लिखा गया है C double bond O O negative N A plus. जब हम इसकी रिएक्शन सोडा लाइम के साथ कराते हैं, मतलब कि एन ए ओ एच और सी ए ओ के साथ कराते हैं, तब हमें यहाँ पर बेंजीन एज अ प्रोडक्ट मिल जाता है, क्योंकि हम इतना पार्ट गायब कर देते हैं किसके अंदर, सोडा लाइम डिकार्बोक्सिलेशन के अंदर। डीकार्बोक्सिलेशन का हमारा अगला पॉइंट है कोल्बे इलेक्ट्रोलिसिस। कोल्बे एक साइंटिस्ट हैं जिन्होंने इलेक्ट्रोलिसिस के प्रोसेस को यूज करके डीकार्बोक्सिलेशन करवाया। एक बार हम रिएक्शन को पढ़ करके देख लेते हैं। यहाँ पर लिखा है two time C S three C double O negative N A positive, मतलब सोडियम एसीटेट को दो मोल लिया गया है with two mole water two H two O. इसका इलेक्ट्रोलिसिस करने के बाद हमें वहाँ पे इथेन गैस मिलती है, सी ओ टू गैस मिलती है और एच टू गैस मिलती है और इसके साथ हमें एन ए ओ एच एक्वस के फॉर्म में मिल रहा है। अब इसको समझने के लिए हमें इलेक्ट्रोलिसिस का थोड़ा सा ज्ञान होना चाहिए, जिसको मैंने इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में बहुत इलेबोरेट करके बहुत अच्छे तरीके से समझाया था। वही चीज़ हमें यहाँ पे लगानी है और उससे हम ये सारे प्रोडक्ट को एक्सप्लेन कर सकते हैं। अब हमें इलेक्ट्रोलिसिस करवाना है सोडियम एसीटेट के एक्वस सॉल्यूशन का, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, कंटेनर लेंगे, उस कंटेनर में सोडियम एसीटेट का एक्वस सॉल्यूशन डाल देंगे। मतलब पहले हम क्या करें, पानी डाल दें, उसके बाद सोडियम एसीटेट का उसमें सॉल्ट डाल देंगे। सॉल्ट के डालने के बाद प्लेटिनम के दो इलेक्ट्रोड लेंगे और उसमें डिप कर देंगे। डिप करने के बाद दोनों इलेक्ट्रोड को एक भारी भरकम बैटरी से कनेक्ट कर देंगे। जो इलेक्ट्रोड बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जुड़ेगा हम उसको एनोड बोलते हैं, जो नेगेटिव टर्मिनल से जुड़ेगा उस इलेक्ट्रोड को हम कैथोड बोलते हैं। तो इस तरीके से हमारा इलेक्ट्रोलिसिस का पूरा अपरेटस तैयार हो जाता है। अब हमारा इलेक्ट्रोलिसिस का पूरा जुगाड़ बन चुका है। अब इसके अंदर हम ये देखेंगे कि कौन-कौन सी रिएक्शंस होती हैं। तो पहले हम ये समझते हैं कि इस aqueous solution of sodium acetate में कौन-कौन से आयंस प्रेजेंट होंगे। क्योंकि हमने यहाँ पर सोडियम एसीटेट लिया हुआ था तो वहाँ पर सोडियम एसीटेट में एसीटेट आयन होगा और सोडियम किस फॉर्म में होगा, Na plus के फॉर्म में होगा। और वाटर डाला है तो वाटर जब टूटेगा तो वो क्या बनाएगा, H plus and O H negative. इसका मतलब हमारे पास टोटल चार आयन होंगे, जिसमें से दो एनायन होंगे और दो कैटायन होंगे। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में हमने ये सीखा था कि एनोड पर हम हमेशा ऑक्सीडेशन कराते हैं और कैथोड पर हम हमेशा रिडक्शन की रिएक्शन कराते हैं। अब कैथोड पर जो रिडक्शन की रिएक्शन हो रही है तो वहाँ पर रिड्यूस होने कौन आएगा, कैटायन आएगा। तो कौन सा कैटायन रिड्यूस होगा अब हमें ये समझना है। अब हमें ये समझना कि हमारा H plus जाकर के कैथोड पर रिड्यूस होगा या Na plus reduce होगा। तो यहाँ पर H plus जाकर के रिड्यूस होता है कैथोड के ऊपर, क्योंकि H plus का जो स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल होता है वो जीरो होता है और Na plus का तो नेगेटिव होता है। अगर किसी का स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल नेगेटिव है इसका मतलब वो रिड्यूस होना नहीं चाहता। तो इसके रिस्पेक्ट में तो H plus क्या करेगा, रिड्यूस होना चाहेगा। तो H plus जाएगा कैथोड के पास और कैथोड उसको इलेक्ट्रॉन देगा। अब हम कैथोड के ऊपर होने वाले रिएक्शन की बात कर लेते हैं। यहाँ पर H plus जो है एक इलेक्ट्रॉन लेकर के वो H बना देगा। तो ऐसे मान लीजिए दो H plus कर रहे होंगे, दो इलेक्ट्रॉन लेकर के, तो वहां पर वो H2 gas बना देंगे। तो हमें कैथोड से H2 gas निकलते हुए मिलेगी। अब हमारे पास सॉल्यूशन में बच जाते हैं एसीटेट आयन और OH negative and Na plus. इनमें से जो दो एनायंस हैं वो किधर जाएंगे, एनोड के साइड जाएंगे। लेकिन यहाँ पर किसका ऑक्सीडेशन होगा, क्योंकि एनोड पे तो ऑक्सीडेशन करवाना है। तो इस बात को याद रखना कि जो हमारा एसीटेट आयन होता है उसका ऑक्सीडेशन जल्दी हो जाता है with respect to OH negative.
तो अब हम एसिटेट के ऑक्सीडेशन के प्रोसेस को समझते हैं। एसिटेट के इस ऑक्सीजन पर टोटल कितने इलेक्ट्रॉन आपको दिख रहे हैं? यहाँ पर आपको सिक्स इलेक्ट्रॉन्स दिखेंगे, जिसमें से ये चार इलेक्ट्रॉन जो है दो लोन पेयर के फॉर्म में है और ये जो दो इलेक्ट्रॉन है वो नेगेटिव चार्ज के फॉर्म में है। क्योंकि यहाँ पर ऑक्सीडेशन होना है इसलिए ऑक्सीजन एक इलेक्ट्रॉन को निकाल के बाहर कर देगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का लॉस होना क्या होता है, ऑक्सीडेशन का प्रोसेस होता है। तो इस तरीके से ऑक्सीजन पर अब हमें पांच इलेक्ट्रॉन दिखेंगे। ये जो स्पीसीज बनी है स्पीसीज बहुत ही रिएक्टिव होती है, क्योंकि यहां से CO2 gas के इवोल्यूशन का चांस बन रहा है। अब हम ये देखेंगे कि यहां से CO2 gas के निकलने का क्या प्रोसेस है, क्या मैकेनिज्म है। यहां पर हम फोकस करेंगे कार्बन और ऑक्सीजन के इस बॉन्ड पर। यहां सिंगल बॉन्ड है और उस पर एक इलेक्ट्रॉन इधर से आएगा और यहां के कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड में जो दो इलेक्ट्रॉन था उसका एक इलेक्ट्रॉन इस तरफ आएगा और दूसरा इलेक्ट्रॉन CH3 के ऊपर जाएगा। तो इस तरीके से देखिए हमें क्या मिलता है, CH3 के ऊपर एक इलेक्ट्रॉन मिलता है, मतलब कि वहां पर हमें एक मिथाइल रेडिकल मिलता है और कार्बन के इस सिंगल बॉन्ड पर एक बॉन्ड और मिलता हुआ दिखेगा। इसका मतलब यहां पर CO2 gas बनती हुई दिखेगी और वो यहां से निकल जाएगी क्योंकि वो गैस के फॉर्म में है। तो इस तरीके से हमें यहां पर एक मिथाइल रेडिकल मिलता है। अगर हम ये कहें कि हमारे पास दो मोल एसिटेट आयन थे तो हमें दो मोल जो है CH3 radical मिल जाएंगे। तो दो मिथाइल रेडिकल एक दूसरे के साथ कंबाइंड होकर के ईथेन गैस बना देंगे। तो इसका मतलब एनोड पर हमें ईथेन गैस मिलती है और वहीं पर हमें CO2 gas evolve होते हुए भी दिखती है। एनोड की इस रिएक्शन में हम दो इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालते हैं और वही इलेक्ट्रॉन जाकर के कैथोड पर रिसीव होता है और उसी इलेक्ट्रॉन को H plus पा करके वहां से H2 gas को बाहर निकाल देता है। अब हम अपने रिएक्शन की तरफ लौटते हैं। देखिए प्रोडक्ट में हमने ईथेन को एक्सप्लेन कर दिया, CO2 gas कैसे निकाला उसके बारे में बता दिया, H2 gas के बारे में बता दिया, बचा क्या NaOH aqueous. देखो भाई सॉल्यूशन के अंदर से ये एसिटेट वाला फॉर्म भी रिएक्शन कर गया और क्या रिएक्शन कर गया, ये H plus जो है इलेक्ट्रॉन लेकर के H2 भी बन गया। बचा क्या हमारे पास, OH नेगेटिव और Na plus. तो दो चीजें जब बच जाएंगी तो एक साथ कंबाइंड होकर क्या बना रही हैं, NaOH बना रही हैं। इसका मतलब कंटेनर के अंदर क्या बचेगा, NaOH बचेगा। तो इस तरीके से हमने सारे प्रोडक्ट को अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर दिया है कि आखिरकार यहां पर कोल्बे इलेक्ट्रोलिसिस के दौरान कौन-कौन से प्रोडक्ट मिलते हैं और क्यों मिलते हैं, ये चीज हम समझ चुके हैं। अब तक हमने दो प्रोसेस पढ़े, कौन-कौन से, soda lime decarboxylation and Kolbe's electrolysis. Soda lime decarboxylation के अंदर हम रिएजेंट लेते हैं NaOH with CO और वहां पर हम हीट कराते हैं। कोल्बेज इलेक्ट्रोलिसिस के अंदर हम एसिड के अंदर पहले NaOH डालते हैं, बाद में जो हमें सॉल्ट का सोल्यूशन मिलता है उसकी हम इलेक्ट्रोलिसिस कराते हैं। अगर मान लीजिए हमने एग्जांपल ले रखा है R C double bond O O H और इसका हम सोडा लाइम डिकार्बोक्सिलेशन कराएं तो यहाँ पर हमें आर एच मिल जाता है एज एल्केन। लेकिन अगर आप कोल्बेज इलेक्ट्रोलिसिस कराने जाओ इसी एसिड का, तो पहली बात याद रखो कि हमें दो मोल चाहिए इसी एसिड का। तो यहाँ पे एक बात याद रखना कि हमें दो मोल चाहिए इसी एसिड का। इसके बाद आपको जो ये आर ग्रुप दिख रहा है इसी आर ग्रुप को कनेक्ट कर देना है एक दूसरे के साथ, तो हमें ये प्रोडक्ट मिल जाता है as alkene. Soda lime decarboxylation और कोल्बेज इलेक्ट्रोलिसिस का अंतर ये है कि यहाँ पर हम आर एच पाते हैं और यहाँ पर आर एंड आर पाते हैं। कहने का मतलब हुआ कि यहाँ पर जितने नंबर ऑफ कार्बन होंगे उसका just double number of carbon हमें कहाँ पे मिल रहा होगा, कोल्बेज इलेक्ट्रोलिसिस के प्रोसेस के अंदर मिल रहा होगा। एग्जाम्पल के तौर पे हमने ये ले रखा है, जब हम इसका सोडा लाइम डिकार्बोक्सिलेशन कराते हैं तो हम यहाँ से CO2 गायब कर देंगे और इस हाइड्रोजन को इस पार्ट से ला करके कनेक्ट कर देंगे। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर प्रोडक्ट में टोलुइन मिल जाएगा। लेकिन इसी एसिड की रिएक्शन जब हम कोल्बे इलेक्ट्रोलिसिस के थ्रू कराते हैं तो हमें यहाँ पर देखिए ये प्रोडक्ट मिल जाएगा। आपको यहाँ पे क्या करना है, दो आर ग्रुप को एक साथ कनेक्ट कर देना है और हमें यहाँ पे ये प्रोडक्ट मिल जाएगा। अब हम फोर्थ टाइप की रिएक्शन पढ़ने वाले हैं जो कि है रिएक्शंस ऑन हाइड्रोकार्बन पार्ट। मतलब कि अगर हमारा ये एसिड है तो हमें इस हाइड्रोकार्बन पार्ट पर रिएक्शन कराना है, जिसमें से पहली रिएक्शन होती है हेलोजनेशन रिएक्शन। मतलब कि हमें हेलोजन ऐड करना है अपने एसिड के अंदर। हेलोजनेशन रिएक्शन कराने की हमारी जो रिएक्शन होती है उसका नाम है एच वी जेड रिएक्शन। कहने का मतलब हुआ हेल वोलॉर्ड जेलेंस्की रिएक्शन। ये तीन अलग-अलग साइंटिस्ट हैं जिन्होंने मिलकर के इस रिएक्शन पे काम किया है और इन्हीं के नाम पर यह रिएक्शन है। तो रिएक्शन का नाम याद रखिएगा क्या है, एच वी जेड रिएक्शन है। हेल वोलॉर्ड जेलेंस्की रिएक्शन के बारे में आपके बोर्ड में बहुत बार पूछा जा चुका है। तो चलिए अपना मेन रीडिंग बनाते हैं, हेल वोलॉर्ड जेलेंस्की रिएक्शन। ये देखिए हमने यहाँ पर ले रखा है ये एसिड। जब हम इसकी रिएक्शन कराते हैं रेड फॉस्फोरस विद एक्स टू, यहाँ पर एक्स टू क्या है, एक हेलोजन है, जैसे कि C L two B R two type. हमने इसके बाद उसकी हाइड्रोलिसिस कराई तब हमें यहाँ पर ये प्रोडक्ट मिल जाता है। अब हम फोकस करते हैं अपने इस रिएक्टेंट पे। इस रिएक्टेंट में जो हमारा ये एसिड है, इस एसिड के इस कार्बन को क्या बोलते हैं, अल्फा कार्बन बोलते हैं। इस अल्फा कार्बन पर जो ये वाला हाइड्रोजन प्रेजेंट है, इस हाइड्रोजन को हम हटा देते हैं प्रोडक्ट बनाते हुए और वहां पर ला करके लगा देते हैं कोई हेलोजन जो कि हमने यहाँ पर ले रखा होता है। हमें जो ये प्रोडक्ट मिलता है हम इसको बोलते हैं अल्फा हेलो Carboxylic Acid. देखो भैया इतना पार्ट क्या है, Carboxylic Acid है, और इस Carboxylic Acid के इस अल्फा कार्बन पे क्या प्रेजेंट है, एक्स प्रेजेंट है, मतलब हेलोजन प्रेजेंट है। इस वजह से इसको क्या बोलेंगे, अल्फा हेलो Carboxylic Acid बोलेंगे। तो यहाँ का ट्रिक सिर्फ इतना है कि आपको रिएक्टेंट के अल्फा हाइड्रोजन को हटाना है, उसकी जगह पर एक हेलोजन ला करके लगा देना है। अगले रिएक्शन जो हम पढ़ने वाले हैं वो आ चुका है दिल्ली 2014 में, दिल्ली 2013 के कंपार्टमेंट के एग्जामिनेशन में। उस रिएक्शन में रिएक्टेंट दिया गया था एसिटिक एसिड और रिएक्शन कराना किसके साथ था, रेड फॉस्फोरस विद बी आर टू। बाद में उसकी हाइड्रोलिसिस कराई गई थी और वहां पर आपको प्रोडक्ट पूछा गया था। प्रोडक्ट को बनाने के लिए हमें Carboxylic Acid के इस कार्बन के एक हाइड्रोजन को हटाना है, उस हाइड्रोजन की जगह पर हमें ब्रोमीन ला करके लगा देना है। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर अल्फा ब्रोमो एसिटिक एसिड मिल जाएगा। फोर्थ टाइप का अगला एग्जाम्पल होगा रिंग सब्स्टिट्यूशन। देखो भैया ये हमें दिया गया है एक बेंजीन, उस पर लगा दिया गया है सी डबल ओ एच, मतलब कि हमारा रिएक्टेंट क्या है इस समय, बेंजोइक एसिड है। जब हम बेंजोइक एसिड की reaction concentrated H N O three with concentrated H two S O four कराते हैं तब हमें यहाँ पर ये प्रोडक्ट मिलता है। देखो भैया, हमें यहाँ पर जो रिएजेंट दिया गया है उस रिएजेंट से हमें मिलेगा N O two plus as a electrophile. जो हमारा यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल होगा वो इस सी डबल ओ एच के मेटा पोजीशन पर आकर के लग जाएगा, क्योंकि हमारा जो सी डबल ओ एच होता है ये एक माइनस एम ग्रुप है, और अगर ये माइनस एम ग्रुप है तो निश्चित रूप से ये मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप होगा, और अगर ये मेटा डायरेक्टिंग हो जाता है तो हमारा एन ओ टू मतलब कि इलेक्ट्रोफाइल कहाँ जाना चाहेगा, मेटा पोजीशन पर जाना चाहेगा। तो इस तरीके से हमें मिलेगा मेटा नाइट्रो बेंजोइक एसिड। अगर हमें इसी बेंजोइक एसिड की रिएक्शन कराने को बोला जाए B R two with F E C L three, तो देखो भैया इस रिएजेंट से हमें क्या मिलेगा, B R plus as a electrophile मिलेगा। ये बी आर प्लस कहाँ जाना चाहेगा, मेटा पोजीशन पर जाना चाहेगा, किसके रिस्पेक्ट में, इस Carboxylic Acid के रिस्पेक्ट में। तो इस तरीके से हमें ये प्रोडक्ट मिल जाएगा जो कि होगा मेटा ब्रोमो बेंजोइक एसिड। ये क्वेश्चन पूछा गया था दिल्ली 2012 के कंपार्टमेंट के एग्जामिनेशन में। इसी के अंदर अगली चर्चा हमें करनी है फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन के अंदर। देखो भैया, जो हमारा बेंजोइक एसिड होता है वो फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन नहीं देता। फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन कहने का मतलब है कि अगर आप बेंजोइक एसिड की reaction R C double bond O C L in presence of A L C L three कराते हो तो हमें यहाँ पर कोई प्रोडक्ट नहीं मिलता। आपसे दिल्ली 2018 में पूछा गया था कि आखिरकार ये बेंजोइक एसिड जो है फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन क्यों नहीं देता, इसके पीछे का लॉजिक बताइए। अभी जो आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया कि benzoic acid does not give the Friedel Craft reaction, इसका जवाब आप पेपर में ये लिख करके आएँगे। देखो भैया, जो हमारा ये बेंजोइक एसिड है उस बेंजोइक एसिड में ये जो हमारा C double O H group है ये एक माइनस एम ग्रुप है। ये क्या करता है, बेंजीन के इलेक्ट्रॉन को लेकर के ऊपर की तरफ चला जाता है। अगर बेंजीन से इलेक्ट्रॉन जाएगा तो हमारा जो बेंजीन होगा वो डीएक्टिवेटेड हो जाएगा। अगर ये डीएक्टिवेटेड हो जाएगा तो यहाँ पे याद रखना कि हमारा फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन नहीं हो सकता, क्योंकि जो हमारा फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन होता है वो किसी भी डीएक्टिवेटेड बेंजीन के साथ नहीं होता। तो वहां पे आपको लिखना है कि deactivated benzene does not give Friedel Craft reaction. उसके आगे लिखना है कि in benzoic acid C double O H group is a deactivating group, so benzoic acid does not give Friedel Craft reaction. शायद आपको समझ में आ चुका होगा। चलिए अब हम कुछ इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन दिया गया है structure of A B C को कमेंट करना है, और ये पूछा गया था दिल्ली 2017 में 3 नंबर का। तो आपको वहां पे दिया गया था ये रिएक्टेंट और बीच-बीच के ये रिएजेंट्स दिए गए थे, और यहाँ पर स्पेस छोड़ा गया था, जैसे यहाँ पर ए लिख दिया गया, यहाँ पे बी लिख दिया गया, ये सी लिख दिया गया। आपको ये बताना था ए क्या है, बी क्या है और सी क्या है। तो देखो भैया, अगर हम इसकी रिएक्शन कराएंगे मैग्नीशियम के साथ तो ये मैग्नीशियम जो है इस कार्बन और ब्रोमीन के बीच में इंसर्ट कर जाएगा और हमें ये ग्रिग्नार्ड रिएजेंट मिल जाएगा। तो ए का स्ट्रक्चर कैसा है भैया, ऐसा है। जब हम इसकी रिएक्शन कराते हैं सी ओ टू के साथ, बाद में हम कराते हैं एसिडिक हाइड्रोलिसिस, तब हमें मिलता है यहाँ पर बेंजोइक एसिड। इसके बारे में बहुत अच्छे तरीके से मैंने पढ़ा दिया। चलिए देख लेते हैं कि ये रिएक्शन कैसे हुई है। देखो भैया, सी ओ टू को आप क्या लिखोगे, C double bond O double bond O. यहाँ पर मैग्नीशियम के ऊपर होगा पॉजिटिव चार्ज और यहाँ पर होगा नेगेटिव चार्ज। ये नेगेटिव चार्ज अटैक करेगा इस कार्बन के सेंटर पे, तो कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में जो पाई बॉन्ड है उनके दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके आएंगे ऑक्सीजन की खोपड़ी पे। ऐसा होने पर ऑक्सीजन के ऊपर क्या आएगा, नेगेटिव चार्ज आएगा और ये वाला कार्बन कनेक्ट हो जाएगा किसके साथ, बेंजीन के साथ। तो हमें मिल जाएगा ये पार्ट जहां पर होगा ओ नेगेटिव। बाद में हम क्या करा रहे हैं, एसिडिक हाइड्रोलिसिस करा रहे हैं, मतलब कि वहां से H plus जो है लग जाएगा O negative के साथ, तो बन जाएगा ये बेंजोइक एसिड। मतलब कि यहाँ पे प्रोडक्ट भी कैसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा। जब हम इस बेंजोइक एसिड की रिएक्शन PCl5 के साथ कराते हैं तो ये PCl5 क्या करता है, OH की जगह पर क्लोरीन लाने का काम करता है। तो हमें क्या करना है, OH को हटाना है, उसकी जगह पर क्लोरीन ला करके लगा देना है। अब हम आते हैं बी वाले पार्ट पर। यहाँ पर आपको दिया गया है ये रिएक्टेंट। जब हम इसकी रिएक्शन कराते हैं SnCl2 के साथ in presence of HCl और बाद में हम कराते हैं एसिडिक हाइड्रोलिसिस, तो हमें मिल जाता है एसिटल्डिहाइड एज अ प्रोडक्ट। ये कौन सा रिएक्शन है, ये स्टीफेंस रिडक्शन है, जिसमें हम नाइट्राइल से क्या बनाते हैं भैया, एल्डिहाइड बनाते हैं। तो ये रहा हमारा प्रोडक्ट ए। जब हम इसकी रिएक्शन कराएंगे डाइल्यूट NaOH के साथ तो मिल जाएगा हमें ये एल्डोल प्रोडक्ट, तो ये बन जाएगा हमारा B as a aldol product. अब हमें जो ये एल्डोल प्रोडक्ट मिला है, जब हम इसको हीट कराएंगे तो यहाँ पर होगा कंडेंसेशन। कंडेंसेशन कहने का मतलब आपको क्या करना है, यहाँ पे इस कार्बन पर प्रेजेंट एक हाइड्रोजन और ये वाला OH हटा देना है, तो हमें इस कार्बन और इस कार्बन के बीच में मिलेगा पाई बॉन्ड। इसका मतलब हमें CHO के रिस्पेक्ट में यहाँ पर मिल रहा होगा डबल बॉन्ड और यही हमारा कंपाउंड सी। इन दोनों पार्ट को करने पर आपको यहाँ पे तीन नंबर मिल चुका होगा। अब आते हैं सेकंड वाले क्वेश्चन पर। ये पूछा गया था दिल्ली 2010 के कंपार्टमेंट के एग्जामिनेशन में, वो भी पाँच नंबर का। ठीक है, बहुत ही आसान है, इसको करते ही आपको पांच नंबर मिल जाएंगे। देखिएगा यहाँ पर रिएक्टेंट दिया गया है बेंजोइक एसिड। जब उसकी रिएक्शन करते हैं कंसंट्रेटेड HNO3 और H2SO4 के साथ, तो हमें यहाँ पे मिलता है ये प्रोडक्ट। हमें यहाँ पर सी डबल ओ एच के रिस्पेक्ट में मेटा पोजीशन पर NO2 group लगाना होता है। इसकी रिएक्शन हम कराते हैं SOCl टू के साथ, तो ये OH हटाइए, उसके यहाँ पे क्या लगा दीजिए, Cl लगा दीजिए, तो हमें ये प्रोडक्ट बी मिल जाएगा। अब हम इसकी रिएक्शन कराएंगे NaBH4 के साथ, बाद में हम करा रहे होंगे हाइड्रोलिसिस, तो हमारा जो ये एसिड हैलाइड है वो कन्वर्ट हो जाएगा रिस्पेक्टिव एल्कोहल में। ठीक है, हमें क्या करना है, यहाँ पे आपको एल्कोहल बना देना है, तो ये मिल जाएगा हमारा कंपाउंड सी। ओके भाई, अगर हम इसकी रिएक्शन करा दें SOCl2 के साथ, अगर आप SOCl2 के साथ रिएक्शन कराओगे तो इस OH को आपको हटाना पड़ेगा, उसकी जगह पर आपको क्लोरीन लाना पड़ेगा। हमें जो ये कंपाउंड डी मिला है इसके रिएक्शन अगर हम करवा दें H2PD with BSO4 और वहां पर प्रेजेंस किसका है, सल्फर विद क्विनोलिन, तब हमें वहां पर मिलेगा ये बेंजल्डिहाइड और यही है हमारा कंपाउंड ई। अगर आप यहाँ पे ए बी सी डी और ई के बारे में करेक्टली कमेंट कर ले जाएंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएंगे पाँच नंबर। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पर। यहाँ पर पूछा गया है आपको एसिडिटी ऑर्डर के बारे में। यह पूछा जा चुका है cbse 2015 में, दिल्ली 2013 के कंपार्टमेंट के एग्जामिनेशन में, तो है इसका मतलब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट। ये रहा हमारा एसिटिक एसिड, और अगर हम इस कार्बन पे क्या लगा दें, क्लोरीन लगा दें, और इसी कार्बन पे हम क्या लगा दें, फ्लोरीन लगा दें, तो हमें देखो भैया ये तीन एसिड मिल रहे हैं। आपको इन्हीं तीनों एसिड के एसिडिटी ऑर्डर को कमेंट करना है। तो देखो भैया जो हमारा ये C double O H group है ना, उस पर क्या लगा हुआ है इस पर डिपेंड करेगा कि किसकी एसिडिटी ज़्यादा है। इस सी डबल ओ एच पर लगा हुआ है सी एच थ्री, मतलब वो क्या करेगा, प्लस आई से इलेक्ट्रॉन देगा सी डबल ओ एच की तरफ, तो ये सबसे कम एसिडिक होगा, क्योंकि अगर किसी एसिड से इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगा है या इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप लगा है तो वो क्या करता है, एसिडिटी को घटा देता है। तो यहाँ पे सबसे कम किसका आएगा, एसिटिक एसिड का आएगा एसिडिटी। ठीक है, अब हम इन दोनों पे चर्चा कर लेते हैं। इसमें देखिएगा इस कार्बन पे क्लोरीन लगा रखा है, जबकि इस कार्बन पे क्या लगा रखा है, फ्लोरीन लगा रखा है। जो हमारा फ्लोरीन होता है उसका माइनस आई इफेक्ट ज़्यादा है क्योंकि वो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। अगर वो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो वो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींचेगा। अगर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी इधर मूव करेगी तो देखो भैया इसके ऊपर क्या होगा, इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी घटेगी, वो क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा एसिडिक करेक्टर को गेन कर रहा होगा। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा एसिडिक कौन है, ये है, फिर ये है, बाद में क्या आएगा, ये वाला आएगा। आप सोच रहे होंगे सर क्लोरीन वाले को तो एक्सप्लेन नहीं किया, अरे सिंपल सी बात है, ये हमारा जो क्लोरीन है वो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है विद रिस्पेक्ट टू फ्लोरीन के, इस वजह से ये उतना इलेक्ट्रॉन नहीं खींच सकता जितना कि ये फ्लोरीन खींच रहा होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर। यहाँ पे दिया गया है बेंजीन, उसकी रिएक्शन करानी है C S three C O C L के साथ in presence of A L C L three. तो हमें क्या करना होता है, यहाँ के हाइड्रोजन को हटा करके उसकी जगह पर C S three C O group लगा देना होता है। ये था क्या, फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन रिएक्शन। हमें जो चीज़ मिली है ये कंपाउंड ए है। जब हम इसके reaction Z N H G with H C L कराते हैं तो हमारा जो कीटोन होता है वो कीटोन कन्वर्ट हो जाता है रिस्पेक्टिव एल्केन के फॉर्म में। मतलब कि हमें क्या करना है, यहाँ के सी डबल बॉन्ड ओ को हटाना है और उसकी जगह पर दो हाइड्रोजन कनेक्ट कर देने हैं। तो इस तरीके से हमें मिल जाएगा ये इथाइल बेंजीन। अगर इस कंपाउंड बी की रिएक्शन हम कराते हैं K M N O four in presence of O H negative और बाद में हम करा दें एसिडिक हाइड्रोलिसिस, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, सी डबल ओ एच के अंदर। तो इस तरीके से हमें मिल जाएगा बेंजोइक एसिड। तो ये हो गया हमारा कंपाउंड सी। हमें जो कंपाउंड ए मिला है इसकी रिएक्शन अगर हम करा दें एन ए ओ आई के साथ, कहने का मतलब यहाँ पे हम हेलोफॉर्म रिएक्शन करवा दें तो ये वाला सी एच थ्री कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, सी एच आई थ्री में, और ये इतना बचा हुआ पार्ट एसिड के फॉर्म में कन्वर्ट होकर के ये दे रहा होगा। ये जो हमें सी एच आई थ्री मिला है ये होता है येलो कलर का और ये प्रेसिपिटेट के फॉर्म में हमें मिल जाएगा। यहाँ पर आपको compound A, B, C, D और ई के बारे में पूछा गया था, पाँच नंबर का। कब पूछा गया था भैया, दिल्ली 2016 के अंदर। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पर। ये एक कन्वर्जन की रिएक्शन है, ये पूछा गया था दिल्ली 2018 में दो नंबर का। शुरुआत की गई है टोलुइन से, उसकी रिएक्शन कराने को बोला गया है आपको के एम एन ओ फोर के साथ, बाद में कराना है आपको हाइड्रोलिसिस। तो देखो भैया ये C S three group convert हो जाएगा किसमें, सी डबल ओ एच ग्रुप के। तो इस तरीके से मिल जाएगा हमें ये बेंजोइक एसिड। अगर इस बेंजोइक एसिड की रिएक्शन हम करा दें कंसंट्रेटेड एच एन ओ थ्री के साथ with concentrated H two S O four, तो हमें वहां पर मिलेगा N O two plus as a electrophile. ये एन ओ टू प्लस कहाँ पे लग रहा होगा, ये सी डबल ओ एच के मेटा पोजीशन पर लग रहा होगा और हमें ये प्रोडक्ट मिल जाएगा। अब हम सिक्स्थ क्वेश्चन को करने वाले हैं। ये पूछा गया था आपसे cbse 2013 में, 2012 के कंपार्टमेंट के एग्जामिनेशन में तीन नंबर का। यहाँ पर आपको ऑर्गेनिक कंपाउंड ए दिया गया है जिसकी रिएक्शन करानी थी एन ए ओ एच के साथ, तो मिल जाएगा कंपाउंड बी और कंपाउंड सी। कंपाउंड सी के बारे में बताया गया कि ये सोडियम सॉल्ट ऑफ एसिड है और कंपाउंड बी के लिए लिखा गया है कि ये C seven H eight O है। जब आप इस बी को ऑक्सीडाइज करते हो बाई सी आर ओ थ्री तो हमें मिलता है कंपाउंड ए। यहाँ पर जो कंपाउंड सी मिला है जब उसकी रिएक्शन हम सोडा लाइम के साथ कराते हैं और हीट कराते हैं तो हमें कंपाउंड डी मिल जाता है जो कि एक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है। पहले फोकस करेंगे इस रिएक्शन पे जिसमें कंपाउंड ए कन्वर्ट हो रहा है बी और सी के अंदर। देखो भैया सी क्या है, सोडियम सॉल्ट ऑफ एसिड है और यहाँ कंपाउंड बी का सिर्फ मॉलिक्यूलर फॉर्मूला दे रखा है, लेकिन उसके आगे लिखा गया है कि ये रिएक्शन करता है सी आर ओ थ्री के साथ और हमें कंपाउंड ए मिल जाता है। चलिए थोड़ा सा गेस करते हैं। गेस हम ये कर लें कि अगर हम ये मान लें कि हमारा जो ए है वो एक एल्डिहाइड है, ध्यान से सुनते जाइएगा, ये अगर एल्डिहाइड है और उसकी रिएक्शन हम कराएँ NaOH के साथ, तो हमें सोडियम सॉल्ट ऑफ एसिड कब मिलता था? ये कहाँ पढ़ा था हमने? कैनिजारो रिएक्शन के अंदर पढ़ा था। और हमने देखा था कि जब वहाँ पे सॉल्ट मिलता है तो उसके साथ हमें क्या मिल जाता है? एल्कोहल मिल जाता है। अब ये कंपाउंड भी एल्कोहल ही है, इस बात को कंफर्म कर लेते हैं जब हम इसको ऑक्सीडाइज करा करके एल्डिहाइड बना देते हैं। भैया सिंपल सी बात है ना कि हम अगर एल्कोहल बी ले रहे हैं तो निश्चित रूप से ए क्या बनेगा? एल्डिहाइड बनेगा, क्योंकि सी आर ओ थ्री क्या करता है? एक एल्कोहल को एल्डिहाइड में कन्वर्ट कर देता है। हमारा ये जो कंपाउंड बी है ये एल्कोहल हो सकता है क्योंकि यहाँ पर एक ही ऑक्सीजन प्रेजेंट है और आगे हमारी ये कंडीशन जो है वो भी सेटिस्फाई हो रही है कि हम इसको क्या करने वाले हैं, ऑक्सीडाइज करने वाले हैं, क्योंकि एक ऑक्सीजन से ना या तो आप एल्कोहल बना सकते हो या तो आप ईथर बना सकते हो, लेकिन अगर आप ईथर बनाओगे तो वो ईथर सी आर ओ थ्री से ऑक्सीडाइज नहीं होगा। ठीक है, यहाँ से हमें पता चला कि हमारा जो बी है वो एक एल्कोहल है। अब हमें सी सेवन एच एट ओ का एल्कोहल बनाना है। यहाँ पर सिर्फ एक ही एल्कोहल पॉसिबल है, वो भी बेंजाइल एल्कोहल। देखो भाई सी सिक्स एच फाइव से तो हम बेंजीन वाला पार्ट बनाएंगे, बचा कितना? एक कार्बन बच गया, हाइड्रोजन कितने बच गए भाई? देखो एच थ्री बच गए, मतलब यहाँ पर तीन हाइड्रोजन बच गए और एक ऑक्सीजन। तो सी एच थ्री ओ को मिला के हम क्या बना सकते हैं? ये सी एच टू ओ एच बना सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से हमें ये कंपाउंड बी मिल जाता है। और हमारा जो कंपाउंड ए था वो एन ए ओ एच के साथ रिएक्शन करके क्या देता है? बी देता है और सी देता है। ये क्या है? कैनिजारो की रिएक्शन है, जहाँ पे एक एल्कोहल बन रहा है और क्या बन रहा है? एसिड बन रहा है। तो हमारा ये क्या होने वाला है? एल्डिहाइड होने वाला है। अगर ये एल्कोहल है तो निश्चित रूप से इसका सॉल्ट ऑफ एसिड क्या बना होगा? ये बना होगा। ठीक है, और ये दोनों बन किससे रहे हैं? इस बेंजल्डिहाइड से बन रहे हैं। ये सारा गैस हम कहाँ से कर पा रहे हैं? कैनिजारो रिएक्शन को सोच करके यहाँ पे कर पा रहे हैं। ठीक है, आगे दिया गया है कि इसका हम क्या कराएंगे? सोडा लाइम डिकार्बोक्सिलेशन। तो हमें क्या करना है? सी ओ टू ग्रुप को गायब कर देना है। तो यहाँ पे हमें ये बेंजीन मिल जाता है। यहाँ पर जो ये डी मिला है ये है क्या? एक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है, जो कि बताया गया था आपके क्वेश्चन के अंदर। तो इस तरीके से हमारा ये सिक्स्थ क्वेश्चन यहाँ पे समाप्त होता है। अब आते हैं हम सेवेंथ क्वेश्चन पे। बच्चों का सबसे बड़ा सरदर्द होता है कन्वर्जन के रिएक्शन। जितना मैं यहाँ पे करा रहा हूँ अगर आप उतना कर ले जाएंगे, विश्वास मानिए बोर्ड के पास एक भी ऐसा सवाल नहीं है जो आप सॉल्व ना कर सकें इतना करने के बाद। चलिए पहला देख लेते हैं। यहाँ पर लिखा गया है cyclohexanol to cyclohexane one one. बहुत ही आसान, ये रहा हमारा साइक्लोहेक्सेन वन ओन। इसका मतलब हमें क्या कराना है यहाँ पर? ऑक्सीडेशन कराना है, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं? एल्कोहल को ऑक्सीडाइज करके कीटोन बना रहे हैं। इसके लिए हम यूज करते हैं सी आर ओ थ्री, या आप यहाँ पे यूज कर सकते हो पी सी सी या पी डी सी, इन सबसे ये चीज़ बन जाएगी। ओके, अब बी वाले पार्ट पे आते हैं। ये क्या है, इथाइल बेंजीन से हमें बेंजोइक एसिड बनाना है। तो देखो ये है हमारा इथाइल बेंजीन, बेंजीन की खोपड़ी में हमने क्या लगा दिया, इथाइल ग्रुप लगा दिया, और ये है हमारा बेंजोइक एसिड। यहाँ से यहाँ जाने के लिए एक तरीका हमने पढ़ाया था विगरस ऑक्सीडेशन का, मतलब कि ज़बरदस्त ऑक्सीडेशन की रिएक्शन करानी पड़ेगी हमें। वहाँ पे केमेनोफोर लेना है बेसिक कंडीशन में या एसिडिक कंडीशन में, लेकिन उसके साथ साथ क्या करना है, हीट भी कराना है। और अगर हम बाद में वहाँ पे एसिडिक हाइड्रोलिसिस करा दें तो ये पार्ट किस में कन्वर्ट हो जाता है, सी डबल ओ एच के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। अब आते हैं सी वाले पार्ट पे। दिया गया आपको ब्रोमोबेंजीन, उसे बनाना है हमें बेंजोइक एसिड, बेहद आसान। ये हमारा ब्रोमोबेंजीन, इसकी रिएक्शन हम कराएंगे पहले मैग्नीशियम के साथ। तो मैग्नीशियम क्या करेगा, इन दोनों के बीच में इंसर्ट कर जाएगा और हमें मिल जाएगा ये ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। और जब हम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के रिएक्शन कराते हैं सी ओ टू के साथ और बाद में हम करा रहे होते हैं एसिडिक हाइड्रोलिसिस, तो हमें मिल जाता है यहाँ पर C double O H group. और ये C double O H group किससे लगा है, बेंजीन से, इस वजह से क्या बोलेंगे, बेंजोइक एसिड बोलेंगे। ये ए, बी और सी पूछा गया था cbse 2010 में, दिल्ली 2008 में, 3 नंबर का। अब हम आते हैं डी वाले क्वेश्चन पे, जो कि पूछा गया था दिल्ली 2015 में और 2017 में 1 नंबर का। यहाँ पर आपको बेंजोइक एसिड से बेंजल्डिहाइड बनाना है। तो ये रहा हमारा बेंजोइक एसिड। जब हम इसकी रिएक्शन कराते हैं S O C L two के साथ, तो हम इस ओ एच की जगह पे क्या ला देंगे, क्लोरीन ला देंगे। और इसकी रिएक्शन अगर हम करा दें H two P D with B S O four in presence of sulphur, तो ये क्लोरीन हट जाएगा और उसकी जगह पे क्या आ जाएगा, हाइड्रोजन आ जाएगा। तो हमें मिल जाएगा ये बेंजल्डिहाइड। नेक्स्ट है यहाँ पे ई, जहाँ पे आपको प्रोपेनोन से प्रोपीन बनाना है। ये बहुत ही आसान है, ये पूछा जा चुका है दिल्ली 2017 में 1 नंबर का। ये है हमारा प्रोपेनोन। हम क्या करने वाले हैं, N A B H four का रिएक्शन करा करके पहले इसको रिड्यूस करेंगे और रिड्यूस करेंगे कीटोन को, तो हमें क्या मिल जाएगा, ये 2 डिग्री एल्कोहल मिल जाएगा। फिर बाद में हम इस 2 डिग्री एल्कोहल की रिएक्शन करा देंगे कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर के साथ, तो देखो भैया ये वाला ओ एच और ये हाइड्रोजन यहाँ से वाटर के फॉर्म में हट जाएंगे, तो हमें यहाँ पर कार्बन और कार्बन के बीच में एक पाई बॉन्ड मिल जाएगा। तो इस तरीके से हमारा ये प्रोपीन बन जाता है। अब आते हैं एफ वाले पार्ट पे। यहाँ पे लिखा गया है पैरानाइट्रोटोलुइन से हमें 2 ब्रोमो बेंजोइक एसिड बनाना है। ये पूछा गया था दिल्ली 2019 के अंदर। थोड़ा ये बड़ा होने वाला है लेकिन देख लेते हैं इस चीज़ को। ये रहा हमारा पैरानाइट्रोटोलुइन। जब हम इसकी रिएक्शन कराते हैं B R two with F E C L three, तब हम इस सी एस थ्री के रिस्पेक्ट में ऑर्थो पोजीशन पर लगा देंगे ब्रोमीन, क्योंकि ये क्या देगा हमें, B R plus as a electrophile देगा। और हमारा जो सी एस थ्री है वो ऑर्थो एंड पैरा डायरेक्टिंग है, लेकिन यहाँ पर पैरा पोजीशन क्या है, बुक है, फिक्स है। इस वजह से हम यहाँ वाला हाइड्रोजन हटा के उसकी जगह पे क्या लगा देंगे, ब्रोमीन लगा देंगे।
जब हम इसकी reaction S N with S C L के साथ कराते हैं तो हमारा ये N O two group convert हो जाता है एन एच टू ग्रुप के अंदर, और बाद में अगर हम इसका N N O two S C L के साथ रिएक्शन कराएं तो ये डायजोनियम सॉल्ट बना लेता है। ये diazonium salt H three P O two के साथ रिएक्शन करके ये पूरा पार्ट गायब कर देता है, तो हमें ये चीज़ मिल जाती है। जो हमें ये चीज़ मिली है अब हम इसका करा देंगे oxidation by K M N O four and O H negative. यहाँ पे देखिए जो के एम एन ओ फोर लिखा है ये कैसा होगा, के एम एन ओ फोर, ठीक है। अगर हम यहाँ पे K M N O four with O H negative use कर रहे हैं तो बाद में हम एसिडिक हाइड्रोलिसिस जरूर कराएं, तभी हमारा ये C S three C double O H में कन्वर्ट हो पाएगा। अगला है यहाँ पर बेंजीन से हमें बनाना है मेटानाइट्रो एसिटोफिनोन। तो देखो भैया ये है हमारा बेंजीन और ये है हमारा मेटानाइट्रो एसिटोफिनोन। इतने पार्ट को हम क्या बोलते हैं, एसिटोफिनोन बोलते हैं। एसिटोफिनोन के मेटा पोजीशन पे यहाँ पे हमने एन ओ टू लगा रखा है, इस वजह से इसका नाम होगा मेटानाइट्रो एसिटोफिनोन। तो देखते हैं ये कन्वर्जन कैसे हो पाता है। ये पूछा गया था दिल्ली 2015 के कंपार्टमेंट के एग्जामिनेशन में। देखो भैया ये रहा हमारा बेंजीन। इस बेंजीन की रिएक्शन अगर हम करा दें C S three C O C L के साथ in presence of A L C L three, तो हमें क्या करना है, बेंजीन की खोपड़ी के इस हाइड्रोजन को हटाना है और उसकी जगह पे लगा देना है ये सी एच थ्री सी ओ का ग्रुप। बाद में हम इसको क्या कराएंगे, कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर के साथ और एच एन ओ थ्री के साथ रिएक्शन कराएंगे। यहाँ से हमें मिल जाएगा N O two plus as electrophile. क्योंकि हमारा ये जो ग्रुप है वो कैसा है, मेटा डायरेक्टिंग है, इस वजह से एन ओ टू ग्रुप इसके मेटा पोजिशन पर आकर के लग जाएगा।
तो इस तरीके से हमारा ये चैप्टर होता है यहाँ पे समाप्त। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, जहां पे मैं एमाइंस के बारे में पढ़ाने वाला हूं। और नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक ही साथ, मतलब कि एक ही वीडियो के अंदर मैं पूरा एमाइंस चैप्टर खत्म कर दूंगा। तो चलिए मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, प्रसन्न रहिए।